हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग The White Masai movie को एक्सप्लेन करने वाले हैं जो 2005 में रिलीज हुआ था। इस मूवी में एक गोरी लड़की को एक काले लड़के से प्यार हो जाता है और आगे क्या क्या कांड होता है वही हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और ऐसे ही अमेजिंग मूवी को एक्सप्लेन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक Carola नाम की लड़की को देखते हैं जो अपने बॉयफ्रेंड स्टेफन के साथ Kenya देश में घूमने के लिए आया था। इसी दौरान जब Carola फेरी में घूम रहा होता है तभी Carola की नजर दो मसाई आदिवासी लोगों के ऊपर पड़ता है, जिनमें से एक का नाम होता है लेमा। अब लेमा दिख रहा था शाहरुख खान जैसा, इसीलिए Carola लेमा को अपना दिल दे बैठता है और दोनों के बीच ताका झाकी हो जाता है। फिर Carola और स्टेफन जब Kenya के बाजारों में घूम रहे होते हैं तभी कुछ चोर उन दोनों के पीछे पड़ जाता है, जिनसे बचने के लिए वो दोनों वहाँ से भागने लगते हैं। वो लोग भागते भागते काफी दूर आ गए थे, लेकिन फिर भी वो लोग उनका पीछा ही नहीं छोड़ता है। लेकिन तभी उन दोनों को बचाने के लिए लेमा आ जाता है। जैसे ही चोर लेमा को देखते हैं वो लोग वहाँ से भाग जाते हैं, क्योंकि लेमा उस एरिया का पुलिस ऑफिसर जैसा था, इसलिए चोर जैसे ही लेमा को देखता है वहाँ से भाग जाते हैं। फिर लेमा उन दोनों को बचाते बचाते हुए फेरी में ले जाता है, जहाँ पर स्टेफन लेमा के साथ एक फोटो भी खींचता है। लेकिन वहीं पर Carola लेमा को घूरे जा रहा था और दूसरी तरफ लेमा Carola को घूरे जा रहा था और दोनों ही एक दूसरे को आंख मारना शुरू कर देते हैं। ये देखकर हमें पता चलता है कि दोनों में प्यार की हद तक हो गया है। फिर वो दोनों फेरी से उतरकर जब बस पकड़ने के लिए जाते हैं तब उन्हें पता चलता है कि अब उनकी आखिरी बस छूट गई है, इसलिए दोनों के पास कोई ऑप्शन नहीं था। फिर वो दोनों एक होटल रूम में रुक जाते हैं। वहीं पर Carola को रात में नींद नहीं आ रही थी, क्योंकि वो तो सिर्फ लेमा के बारे में सोच रही थी। फिर अगले दिन जब ये लोग वापस जाने के लिए एयरपोर्ट पर वेट कर रही थी तब Carola स्टेफन को बताता है कि मैं तुमसे अब प्यार नहीं करता हूँ, मैं लेमा से प्यार करता हूँ। जिस पर स्टेफन को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो Carola को कहता है कि क्या तुम उस कालिए के लिए मुझे छोड़ रही हो। इसीलिए स्टेफन Carola को वहीं पर छोड़कर वापस अपने देश आ जाता है। इधर Carola स्टेफन के जाने के बाद Carola जाता है लेमा के दोस्तों के पास और वो लेमा के बारे में पूछता है। फिर लेमा के दोस्त Carola को बताता है कि लेमा यहाँ से कुछ किलोमीटर दूर एक मसाई नाम का कबीला है और लेमा वहीं पर रहता है। फिर Carola मसाई जाने वाली बस को पकड़ लेता है। कुछ घंटे बाद वो मसाई कबीले में पहुंच जाता है। Carola वहाँ पहुंचते ही एक एलिजाबेथ नाम की लड़की से मुलाकात होती है। फिर एलिजाबेथ Carola को बताता है कि वो एक जर्मन है, यहाँ पर उसे एक मसाई आदमी से प्यार हो गया था, इसीलिए वो यहीं पर रुक गई है और यहीं पर रहने लगी है। फिर दोनों बाजार जाते हैं और वहाँ पर लेमा को ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन बहुत कोशिश के बाद भी लेमा का कोई अता पता नहीं होता है। फिर दोनों थक हार के वापस एलिजाबेथ के घर वापस आ जाती हैं। तभी Carola देखता है कि लेमा उसे ढूंढते ढूंढते उसके पास आ गई है। इसके बाद लेमा Carola को एक रूम में लेकर जाता है और वहीं पर वो पेलम कार्यक्रम शुरू कर देता है। अब पूरी रात पेलम कार्यक्रम करने के बाद सुबह को लेमा Carola को अपने कबीले में लेकर जाता है, जहाँ पर लेमा Carola को अपनी माँ से मिलवाता है, साथ ही में सभी कबीले वालों से मिलवाता है। फिर कुछ देर बाद Carola उस कबीले के लड़की के पास जाता है और वहीं पर नंगा होकर नहाने लगता है। तभी Carola के पास लेमा आ जाता है और कहता है कि प्लीज तुम अपने कपड़े मत उतारो, वरना सभी कबीले के लोग यहाँ पर आ जाएंगे। फिर लेमा Carola को एक झील के पास लेकर जाता है, जहाँ पर वो लेमा के सामने नंगे होकर नहाने लगता है। नहाने के बाद लेमा Carola को अपने झोपड़पट्टी के पास लेकर जाता है और वहीं पर ये लोग फिर से पेलम कार्यक्रम शुरू कर देते हैं। फिर ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। फिर Carola सोचता है कि क्यों ना मैं यहाँ पर एक दुकान खोल दूं ताकि वो काम करके कुछ पैसे कमा सके। इसीलिए Carola वापस अमेरिका आता है और अपने घर वालों से कन्वेंस करके कुछ पैसे ले लेता है और फिर वो वापस Kenya देश चला जाता है। वहीं पर लेमा को लग रहा था कि Carola उसे धोखा देकर चली गई है और कभी वो वापस नहीं आएगी, लेकिन तभी लेमा देखता है अपने सामने Carola को, वो फिर दोनों भागते हुए गले मिलता है। फिर वो दोनों रात वही रोज वाला पेलम कार्यक्रम शुरू करते हैं। फिर वो लोग वहाँ पर डिसाइड करते हैं कि हम कल ही शादी कर लेंगे। फिर सुबह होते ही वो दोनों शादी कर लेते हैं। फिर रात में मसाई कबीले के लोग लेमा के शादी के खुशी में नाचने लगते हैं। ये देखकर Carola बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। फिर अगले सुबह Carola अपने दुकान खोलने के लिए एक जगह देखने जाती है और वो अपने साथ लेमा को भी लेकर जाता है। जब ये लोग जमीन देख रहे होते हैं तभी लेमा Carola को बताता है कि तुम्हें दुकान खोलने की कोई जरूरत नहीं है, हमारे पास बहुत सारे भेड़ बकरियां हैं जिससे हमारा गुजारा हो जाएगा। जिस पर Carola कहती है कि खाने पीने के अलावा जीने के लिए और भी कुछ चीजों की जरूरत पड़ती है जिसके लिए हमें पैसे की जरूरत है। ये सुनने के बाद किसी तरह लेमा इस बात के लिए मान जाता है। कुछ दिनों के बाद वो दोनों उस गांव में एक किराने की दुकान खोल लेते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। फिर एक दिन Carola ट्रक ड्राइवर के साथ पैसों का हिसाब कर रहा होता है, तभी लेमा उसे देख लेती है और वो मन में ही सोचने लगता है कि इन दोनों का शायद चक्कर चल रहा है। दरअसल लेमा एक बकलोल आदमी था और वो Carola को किसी भी आदमी के साथ बात करते हुए नहीं देखना चाहता था। अब ऐसे ही कुछ दिन और बीत जाते हैं। फिर हमें पता चलता है कि Carola अब प्रेग्नेंट हो गई है, लेकिन फिर भी वो मेहनत करना नहीं छोड़ता है और वो पूरे दुकान में रोज मेहनत से काम करती है। वहीं पर उसका पति लेमा रोज रोज अपने दोस्तों के साथ बियर पीकर पड़ा रहता है। फिर एक दिन लेमा Carola से मिलने के लिए दुकान पर आता है। तब लेमा देखता है कि दुकान के पीछे का दरवाजा खुला हुआ है। ये देखकर लेमा को शक हो जाता है और वो Carola को कहता है कि तुम्हारा चक्कर किसी और के साथ चल रहा है। इसीलिए लेमा चेक करने के लिए दुकान के पीछे भी जाता है, लेकिन वहाँ पर उसे कोई भी नहीं मिलता है। फिर अगले दिन Carola अपने दुकान का हिसाब कर रहा होता है। तब उन्हें पता चलता है कि लेमा अपने दोस्तों को सामान उधारी में दे रहा है, जिससे उनके बिजनेस में बहुत ज्यादा लॉस हो गया है। इसीलिए Carola जाकर लेमा से बात करता है, लेकिन लेमा उल्टा Carola के ऊपर भड़क जाता है और वो Carola को उल्टा सीधा गाली देकर वहाँ से जाने लगता है। लेकिन Carola किसी तरह लेमा को मना लेता है और उसे जाने से रोक देता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं Carola का अब डिलीवरी का टाइम आ गया था, इसलिए उसके पेट में बहुत ज्यादा पेन होने लगता है। फिर Carola देखता है कि उस कबीले में किसी को भी ढंग की डिलीवरी करना नहीं आता है। ये देखकर Carola बहुत ज्यादा डर जाती है। फिर वहाँ पर एक चर्च के फादर जल्दी से एक एरोप्लेन बुलाते हैं, जिसमें बिठाकर उसे हॉस्पिटल में ले जाया जाता है, जहाँ पर उसका डिलीवरी होता है। फिर चर्च के फादर लेमा को बताता है कि तुम्हारा बेटा हुआ है और तुम्हारी बीबी और बच्चा दोनों ही सेफ़ है। ये सुन के लेमा बहुत खुश हो जाता है और वो अपने बेटे से मिलने के लिए चला जाता है और वो अपने बीवी और बच्चे को सेफ़ देकर बहुत ज़्यादा खुश होता है। इसके कुछ दिनों बाद वो दोनों वापस अपने कबीले में आ जाते हैं। वापस आते ही Carola अपनी दुकान के रूल को बहुत ज़्यादा टाइट कर देती है और वो अपनी सामान किसी को भी उधार में नहीं देता है। Carola ये भी नोटिस करता है कि वहाँ पर एक बच्चे को काम पर रखा था, वो भी ढंग से काम नहीं करता है और पूरा दिन सिर्फ़ बियर पीते रहता है। ये देखकर Carola को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाती है। फिर उस बच्चे को वो धक्के मार के काम से निकाल देती है। फिर रात में जब Carola अपनी दुकान बंद करके घर वापस आ रही थी, तभी वहाँ पर वो लड़का आ जाता है और एक चाकू लेकर Carola को मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर लेमा आ जाता है। फिर लेमा उस बच्चे को पकड़ के कुत्ते की तरह पीटने लगता है और वहाँ से भगा देता है। फिर अगले सुबह मसाई कबीले के सरपंच एक बैठक बुलाते हैं और उस लड़के को और Carola को दोनों को सजा दिया जाता है। Carola को भी सजा इसलिए दिया जाता है क्योंकि Carola ने उस लड़के को काम से निकाल दिया था, इसीलिए सजा के तौर पर Carola को उस लड़के को दो बकरी देना होगा और वही उस बच्चे को Carola को पांच बकरियां देना होगा। ये देखकर लेमा को Carola के ऊपर बहुत गुस्सा आ जाता है और वो जाकर Carola से कहता है कि तुमने मेरे सारे कबीले के सामने मेरी इज्जत की वाट लगा दी है। ये बोलकर लेमा वहां से चला जाता है। ऐसे ही कुछ साल बीत जाते हैं और हम लेमा और Carola के बच्चे को देखते हैं जो काफी बड़ा हो गया है। वही दूसरी तरफ लेमा हमेशा Carola के ऊपर शक करते रहता है। अगर Carola किसी दूसरे आदमी के साथ बात कर रहा होता है, ये देखकर लेमा बहुत गुस्सा हो जाता है। वही Carola लेमा को बहुत मनाने की कोशिश करता है और वो लेमा से कहता है, मैं सिर्फ तुमसे ही प्यार करती हूँ और मैं तुम्हारे अलावा किसी के बारे में सोच भी नहीं सकता हूँ। लेकिन वहीं पर लेमा एक बकलोल आदमी था और वो Carola के बच्चे को उठाकर वहाँ से चला जाता है। Carola भी अपने बच्चे को वापस लेने के लिए लेमा के पीछे जाता है और उसके पीछे पीछे वो उसके कबीले में तक पहुंच जाता है। वहाँ पर लेमा Carola को बताता है कि तुम्हारा चक्कर जिस भी आदमी के साथ चल रहा है तुम उसका नाम बताओ, मैं उसे जान से मार दूंगा। ये बोलकर वो वहाँ से जाने लगता है। लेकिन Carola जब रोकने की कोशिश करता है लेमा को तो लेमा उसके ऊपर ही हमला कर देता है और Carola को जान से मारने की कोशिश करता है। लेकिन तभी वहाँ पर उस कबीले के बाकी लोग आ जाते हैं और ऐसा लेमा को करने से रोक देते हैं। फिर अगले दिन लेमा Carola को मनाने के लिए सारे बाल काट देता है और ऋतिक रोशन की तरह Carola को मनाने के लिए चला जाता है। ये देखकर Carola भी लेमा की बात मान जाता है और दोनों एक साथ खुशी खुशी रहने लगता है। फिर एक दिन Carola लेमा को कहता है कि मुझे अपनी मोम के घर जाना है कुछ ही दिनों के लिए, फिर मैं वापस आ जाऊंगी। अब लेमा भी उसकी बात मान जाता है और उसे छोड़ने के लिए वो बस स्टैंड तक आ जाता है। लेकिन वहाँ पर लेमा को अच्छे से पता था कि Carola इस बार वापस नहीं आएगी। फिर Carola अपने बच्चे को लेकर उस गांव से हमेशा हमेशा के लिए चली जाती है। बेचारी Carola, कितनी अच्छी लाइफ थी उसकी, लेकिन इस चूतिए लेमा की वजह से उसने अपनी सारी जिंदगी खराब कर दी। कुछ इसी तरह ये मूवी एंड हो जाती है। तो आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो पर, देखते रहिए Noor Explain.